गुड मॉर्निंग स्टुडंट शुब प्रभातम तो आज हम कक्षा नववी का दुतिय पाठ देखेंगे जिसका नाम है स्वर्णा का कहां जो आज का जो पाठ है वो दूसरा पाठ है नववी क्लास का उसे आज हम देखेंगे प्रस्तुत पाठ श्री पदमशास्त्री द्वारा रचित विश्व कथा शतकम नाम कथा संग्रा से लिया गया है इसमें विविद्न देशों की सो लोग कथाओं का अनुपम संग्रा है यह वर्मा देश की एक स्रेष्ट कथा है जिसमें एक सुनारे पंखो वाले कोवे और द दूस्परिनाम के साथ साथ त्याग और उसके सुपरिनाम का वर्मन किया गया है दूसरा जो यहाँ पाठ है इस पाठ में लोग और लालज की कथा बताई गयी है इस कथा के माध्यम में दो स्वरूप है इस कथा के एक है कोवा है और दूसरा जो है एक लड़की है इन दोन बेड़ों के बीच में यह संवाध है और यह संवाध के साथ इस कथा में ये भी बताया गया है कि मनुष्य को कभी लोग मुले नहीं 도 soccer इसी बात को संस्क्रिप किसी कवी ने कया है अती लोभ करना नहीं को सम दो mobile future अगर हमारे जीवन में संतोश होगा, साटिस्फेक्शन होगा, तो निश्चिदा यहां मारे किसी चीज को प्राप्त करने के लिए अग्रसर होंगे और उसे प्राप्त हम बहुत जंदी कर पाएंगे. इसी बात का अगर मोटा उधारन देना चाहे, तो हमारे भारतिय क्रिकेट टीम के जो कप्तान थे, मेंदर सिंग धोनी, इनका धेरे के साथ बड़ा लगाव है, यह अपना जो भी काम करते हैं, जो भी कारे करते हैं, उसमें इनका बड़ा धेरे देखा जाता है, और बड़ी धेरे के साथ बड़ी से बड़ी कठनाईयों का और बड़ी से बड़ी समस्याओं का समाधान अपने धेरे के कारण निकाल पाते हैं, और भारत को एक प्रमोच स्थान पर ले जाकर पहुचाने का जो कार्य उन्होंने किया है, वो सारा कार्य जो है, और इस कार्य का जो श्र इस पार्ट में धेरे का भी उलिक किया गया है साथ में कहा है और जो लालच है उसका जो दुश परिनाम है इसका जो परिनाम होता है जो लालच के कारण उत्पन होता है या पैदा होता है उसका जो परिनाम होगा वो बहुत ही कठिन होगा बहुत ही भयंकर होगा इसलिए इसक उसे हमारे जीवन में धारन करना चाहिए और आज की जो कथा है जो यह पाठ है दुतिया पाठ स्वर्ण का कहा यह जो पाठ है डॉक्टर स्री पद्मशास्त्री द्वारा रच्छत विश्व कथा शतकम नामक एक कथा संग्रह से यह बुख है इनकी जो विश्व कथा शतकम नामक से प्रसिद्ध है और इस कथा गरंध में पूरे देश की सौ से भी अधिक लोग प्रिय कथाओं का इन्होंने संचे इसमें किया हुआ है और उसमें से जो पाठ है आज का हमारा स्वर्ण का कहा उसके उपर इस विश्व कथा शतकम नामक कुस्तक के उपर आधारित औ और इसका जो मूल आधार है यह है लोग इसके उपर यह कथा आधारित है तो अब मैं इस पाठ को शुरू कर रहा हूं आशा है आप ध्यान से सुनेंगे और इसका अनुकरन करेंगे और पाठ को सिफ पढ़ना ही नहीं है इसे हमें आपने जीवन में धारन भी करना है यह हम हमें बस पढ़ करके एक्जाम में लिख करके अच्छे मार्स लाना इसका उदेश नहीं है इसका उदेश यह है कि हम आपने जो जो भी हम स्कूल में पढ़ते हैं जो भी हम स्कूल में सीखते हैं इसका उदेश यह नहीं होता है कि हमें अच्छे मार्स लिख करके अच्छे जीवन में धारन करना चाहिए उसे हमें अपने जीवन में धारन करना आना चाहिए अगर आप अपनी पढ़ाई को जीवन में धारन करेंगे तो आप पढ़ाई के साथ साथ अच्छे मार्स भी लाएंगे और समाज में अपना अच्छा स्थान भी प्राप्त करेंगे क्योंकि पढ़ लिखे बहुत सारे लोग हैं जो पढ़ लिखर के बहुत अच्छी पोजिशन पर प्राप्त हुए हैं लेकिन हमें ये देखा गया है कि बहुत सारे पढ़े लिखे लोग लालज के कारण जैसे आगर एक एक जामपल देना चाहे तो किसी गवर्मेंट सर्वेंट को ले लेंगे या किसी को लेंगे वो सारे जो विक्ति है या पि जो सारे लोग है वो किसी ना किसी लोग के कारण या किसी लालज के देने के बाद ही अपना कारिया आगे पढ़ाते हैं आपका काम जो है आगे फोरण करते हैं अन्य था वो आपको सीधी प्रोसेस से आप नहीं ज आज का जो पाठ है यह लोब के ऊपर है तो निश्चे ही आपको इस पाठ का जो छोटा सा एक साराश है वो आपको समझ में आया होगा अब हम इस पाठ को हम आगे बढ़ाते हैं पुरा कश्मिश्चित ग्रामों एका निर्धना व्रध्धा स्त्री न्यवसत तो यह कह रहा है कि पुरा कश्मिश्चित ग्रामें प्राचीन समय में किसी गाओं में एक निर्धना व्रध्धा न्यवसत एक निर्धन स्त्री रहा करती थी तस्याच एका दुरहिता विनम्राह मनोहराहा चाहसी और उसकी एक दुरहित्रा थी उसकी एक उस वृद्धा की एक पुत्री थी और वो बड़ी ही विनम्र और मनोहर सोभाव की थी इकदा मातास धालिया, तंडलानी मिक्षिप्या, पुत्रि माधिशे सूरियात पेट तंडलान खगे, भ्योग एक रक्षा और एक बार ऐसा हुआ कि उसकी जो माता है उसकी माता ने उसे एक काम दिया और उससे कहा गा कि या तंडुल दो और एक ठाली में इसे रख दो और इस ठाली को उठा करके धूप में सुखाने के लिए रख दो तो यह छोटा सा उसे काम उसे दिया था जो उसे करना था और यह अपनी ठाली ले करके उस धूप वाली जहां धूप आ रहे थी, कड़ी धूप आ रहे थी, वहां उसे रख दिया और पास में ही जाकर अपनी छोटी सी एक छाओ में बैड़ करके बैड़ गई हूँ और उसने उसे ये भी आदेश दिया था कि सूर्य की जो धूप है, उस धूप में इस तंडूलों को सिर्फ रखना ही नहीं है, और इसे पक्षियों से इसका सरक्षन करना है, जो बाकी जो प्रानिया आते हैं, गाह है, भैस है, या फिर जो भी हमारे गाहों में घुमने वाले जो जानन होते हैं, पक्षी होते हैं, उसे उसे उसका सरक्षन करना था, और ये कह करके वो वहाँ से चली गए, उसे ये आदेश दे करके, किंचित काला नंतरम एको विचितर काका समूड्य तमूप जगावन, और किंचित काला नंतरम, और उसने कहा कि थोड़े समय के के यहां ऐसा लिखाया कि एक विचित्र काकर समुधियत तमुपो जगामा और एक विचित्र कोवा उड़ता हुआ आया और उस थाली के पास आकर के तंडुलों को चुगने लगा और जब उसने देखा कि एक कोवा आया है और जो बड़ा ही विचित्र आकार वाला कोवा है जब उसने देखा कि नेता द्रिशन स्वर्ना पक्ष रजत चंचु और उसने जब आया हुए कोवे को देखा कि हा या सच में यह बहुत ही विचित्र कोवा है इसका जो चोंच है यह बहुत ही अलग है रजत चंचु चांदी की इसकी जो चोंच है चांदी के समान इसकी च चांजी की थी और ऐसा विचित्र कौवा उस लड़की ने अपने जीवन में इसके पहले कर्णी नहीं देखा था सामान्य रूप से हम जो कौवा देखते हैं वो काला होता है लेकिन इसने जो कौवा देखा था इसका जो रचना थी इसकी रचना जो ऐसी थी पूरा शरीर जो था वो सोने का बना हुआ था और जो उसकी चोंज जो थी वो चांदी की बनी हुई थी तम तंडुलान खादंतम हसन तंच वि का बहaches बालिका रूप हदा कार रचना बंद्णी नमें रूप कर दीखा कि वो का इसकी था का बने ब्रचनप ins च्भारा देखांणी हुई जो था इसकी थी पूरालिका यहीरु और गूलार जो जो का बना Вंद्णी खोर देख NOW श्IS उसे अच्छा नहीं लगा लेकिन कर नहीं सकते थे कुछ भी लेकिन उसे देखकर कि वो पहले ही भैवित हो चुकी थी क्योंकि उसने ऐसा जो कोवा है इसके पहले कभी नहीं देखा था जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि कोवा जो होता एक सामाने रूप से काले कलर का होता ह काले रंग का होता है लेकिन वो जो कववा था चान्दी का और सोने का बना हुआ था उसे देखकर वो ज्यादा ही बहवित हो उठी और वो ज्यादा ही रोने लगे तंडुलान मा भक्षिरम और उसे वो भगा करके भगाने की कोशिश करते हुए वो कह रहे है कि है काक तुम इस तंडुलों को मत खाओ तो मरिया माता आतीव निर्धना हो लते और उसने जब उसे कहा कि ये तंडुल जो है चावल जो है तुम मत खाओ क्योंकि हमारी जो माता है वो बहुत ही निर्धन है गरीब है इसलिए तुम कृपा करका हमारे इस जो तंडुल है जो चावल है इनको तुम मत खाओ और कोवा उसको प्रतिवत्तर कहते हुए यह कहता है कि तुम बिल्कुल ही चिंता मत करो इसका जो मूल्य है इसका जो पैसा होता है यह मैं तुमको दे दूंगा तुम निश्चिंत रहे करके मुझे ये तंडुल खाने दो ऐसा हुआ कह रहा है सूर्योदय काकाव प्रवाच सूर्योदय प्राग ग्रामाद भही पीपल विक्ष मनुत तौम आगंतव गन्त और उसे वो कहता है कि सूर्योदय होने के बाद गाव के बाहर जो पीपल का व्रिक्ष लगा हुआ है उस पीपल के व्रिक्ष के नीचे तो तुम आजाओ ऐसा उसे वो कह रहा है और अहम तुभ्यम तंडुलम उल्यम दास्यामी प्रहसिता बालिका निद्राम अपीन ले भे और जब उसने ऐसा कहा कि सूर्योदय होने के तुरंद बाद तुम अपना जो गाव के बाहर जो पीपल का जो व्रिक्ष है वहां आकर के तुम अपने जो मूल्य है इस जो इस खुशी में वहां लड़की जो है रात भर नहीं सोई और उसने जो है अपने रात भर जाग करके उसने सुभा होने की इंतजार की और सुभा होते ही वो उस और चली गई इस दो जो हमने जो आज जो गद्य पड़े है इस दो गद्यों में जो संधी आई है उसका यहां पर मैं उल्ले करूंगा यहां पर तस्या चे एका एक संधी है उसका संधी विग्र होगा तस्या प्लस अच्छा प्लस एका ऐसा उसका विग्र होगा तंडुलान निक्षिप पुत्री मादिश है तो इसका विग्रह यह होगा पुत्री मादिश है सूरिय आतपे इसका विग्रह होगा सूरिय प्लस आतपे है ताम उपजगाम इसका विग्रह है ताम प्लस उपजगाम नेता दुर्शह न प्लस एता दुर्शह रोधितुम आरब्दाह रोधितुम प्ल बिखकर के यहा धिया हुआ है घर पर आप इसा इसको लिकर ले सकते हैं और इस Paar से समद्डी जो भी आपका जो Home वर्क है या भी जो भी आपका जो व्रियकार्य है वह आपको regulated के द्वारा और 10 पीटी के माध्यम से और होमवर्क के माध्यम से आपको PDF के द्वारा आपको घर पर पहुंचा जाएगा तो आज का जो पार्थ है यहीं पर समाप्त होता है दियोम शब्षाब